पुलिस ने जो कल यहाँ पर जो पुलिस और आप लोगों के बीच में जो मुठभेड़ हुई थी, क्या है मामला पूरा?
ये मामला न होता जी, जब गाड़ी की आवाज़ आई, हम घर में से बाहर से आए, घर से आए, भाग भाग के निकाल के आके देखे तो हमने वह आसिफ अली की गला घोट रखा, पुलिस वाला ने नो भींच रखा। जब वो छोरी सबना मुआना के नो कही तो आसिफ अली ये मेरा भैया का ले जा रहा, ये मुलजिम नहीं है। नो कहे साला इसको नेता बनानो नो बनानो, बहुत कुछ बात लगा। और वह सबनम अच्छे लात दिया, घुसा दिया, लाठी बरसाया। लाठी तो जी जब आसिफ अली गला घोट रखा आसिफ अली की, आसिफ अली की मैंने हाथ पकड़ा जी। जब दिया थानादार ने मेरे पे कनपटी कनपटी पे रहपटा और फिर नो कड़े में कोहनी दिया और फिर जी लाठी बरसाया।
पुलिस ने आपके ऊपर ऐसा किया है?
हाँ, पुलिस ने, थानादार ने खुद ने ऐसा किया। थानादार ने दिया मेरा कनपटी कनपटी में रहपटा खींच खींच के और फिर नो कोहनी दिया ये पे कड़ी पे। और फिर जब मैंने कही मैंने की तो आसिफ अली, और फिर मैं कहते जा रही तो आसिफ अली, ये आसिफ अली मत ले जाओ, ये मुलजिम थोड़ो ये जा तुम ले जा रहा हूँ। जब नो के बहन की लोड़ी और खूब रंडी फंडी गाली दिया, खूब बहन की लोड़ी पर गाली दिया। और फिर नो के हम आया ही आसिफ अली के मारे, हम तो आसिफ अली के लेके जाएंगे, हम तो हम आसिफ अली छोड़ के जाएंगे।
तो उन लोगों के साथ कोई महिला, कोई पुलिस थी?
हाँ, कोई ना, महिला पुलिस नहीं, वे खुद पुलिस वाला आ पे हुए।
नहीं, वो पुलिस कह रही है कि जब हम लोग गिरफ्तार करने आए तो तब हम पे हमला किया महिलाओं ने और ये गांव के लोगों ने, आपके लोगों ने।
ना ना, कोई हमला ना करा हमने पुलिस वाला पे, ना हमारे लोगों ने कोई हमला करा पुलिस वाला पे। पुलिस वाला खुद हमारे ऊपर लाठी बरसाया, सबन पे, हमारे बहू बेटिन पे, हम हम पे, सबन पे लाठी खुद बरसाया।
हम्म।
चुटिया पकड़ के उठा के दे दिया, मारा हीन ठोकर ठोकर अंशु लात अंशु खूब मारा बेरबानी ने। पुलिस वाला ने।
अच्छा, जो, जिस ल, जो लड़की वीडियो में नज़र आ रही है, जो नीचे ज़मीन पे है और उनके साथ जो मारपीट हुई वो किसने की थी?
हाँ, वो खुद पुलिस वाला ने करा जी।
अच्छा।
पुलिस वाला ने खुद मारपीट करा।
अच्छा, उस लड़की की हालत कैसी है अब?
अब वो लड़के को हरा हालत बहुत खराब है जी। अब वहाँ के कहाँ
फिलहाल कहाँ पे है वो?
हॉस्पिटल में कौन सी में हमने नो पता ना कौन सी हॉस्पिटल में यू।
अच्छा।
और हमने कही जैया लड़की का अभी ऑपरेशन होया जी, अभी महीना को भी ना होया, बच्चा होया और फिर ना माना ये, फिर नो कहे इसको ही तो मारना, ये बहन की लोड़ी को इसको ही लाठी देना, जब लाठी बरसाया।
जी, आपको पता है इसके बारे में कुछ?
भाई हम तो पीछे गया, हम तो वह खींच रहा हुआ है।
हम्म। हम्म।
जब वह ने धक्का मुक्की दिया हमन में भी लाठी चलाइया, वो लाठी की खोद आपकी जा लगी शीशा में, हमारे सिर पर दी उन्होंने, पुलिस वाला ने।
हम्म। किसने? अच्छा।
हाँ, उनकी लाठी लगी जैसे नू फेरा छुड़ा रहा वापस नुक नुआ की खोद लगी वहाँ में जो हमारे सिर लगाई।
नहीं, वो पुलिस तो कह रही है कि आप लोगों के पास भी लाठी डंडे थे।
ना, हमारे पे सवाल ही ना है। हम तो रोटी पकाते पकाते सब्जी काटते काटते भगा, जब रोड में थी हमने पता ही नहीं पुलिस आ गई है।
हम्म।
हमने कुछ पता नहीं, हमने पीछे पता पड़ी बाद में खींच ले जा छोरा के लाल सुरख में पर नाड़ी भींच रखी।
अच्छा, ये मामला कौन सा चल रहा है, आपको पता है इसके बारे में?
मामले यही चल रहा वोटन कोई चुनाव की रिंज से और कहा हमने कई को मानस मार रखो या गाँव में, हमने कुछ ना करो का एक संग, ये हमारे संग अन्याय कर रहा हूँ, हमने ना करो।
थानादार खुद कह कर गयो कल नो कह जी ऐसे बीजेपी की टिकट से इलेक्शन लड़ने वाला को या लाडमका में रहन नहीं देंगे हम।
हाँ
जो कांग्रेस के टिकट से लड़ेगा वो तो रहेगा, बीजेपी वाला हम या में रहन नहीं देंगे, एक बच्चों ना रहन दे से बीजेपी वाला को।
घर में रह ना सको, बच्चा बच्चा ना रह सको, तुम एक एक बच्चा ना रहे।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम था।
अच्छा, ये बताओ, आप जब ये पूरा मामला हुआ था, जब ये घटनाक्रम हुआ था, आप थी उस वक्त?
हाँ।
क्या हुआ था?
सूदी कर हो जान के सूदी हो।
मैं पाछे आई ही जब गए थड़के ले जा रहा है।
अच्छा,
जब मैं इन पे छुड़ा रही कि ये, ये मैं भी आ गई, फिर कहा कर मैं तो धकेल दी ना, नहीं तो, तो फेंक चलाई मैं, हम कहाँ आन दिया ना ने न्यू को नोल पछाड़ दिया, न्यू को नोल पछाड़ दिया, छोरी वह छोरा लिया के खींच गए नहीं, मैं फिर हूँ गई परेलू, इतने कहा धरो इतने तो ले लगा हुआ।
पूरे मामले की जो सच्चाई थी वो हमने लगातार वो जानकारी जुटाने की कोशिश की। महिलाओं पर जिस तरीके से पुलिस ने जो अत्याचार किया है, दरअसल उस पूरे मामले को लेकर के मेवात और उससे सटे हुए जितने भी इलाके के जो लोग हैं वो ये जानना चाह रहे हैं कि पुलिस का इस तरीके से रवैया, इस तरीके से अत्याचार करना कहीं ना कहीं पुलिस के इकबाल पर सवाल खड़े करता है। और पुलिस का जो इस तरीके से जो रवैया रहा है, जिस तरीके से मारपीट की है लाठी डंडों के साथ महिलाओं पर, जिस तरीके से उन्होंने हमला किया है, वो अपने आप में गलत है और इसकी घोर निंदा की जानी चाहिए। इसकी पूरी जानकारी जुटाने की हमने कोशिश की है। और ये पूरा मामला हुआ था यहाँ पर, वो पूरा घटनाक्रम जिसको अंजाम दिया गया, पुलिस के साथ किसी भी तरीके की कोई महिला कांस्टेबल नहीं थी जो महिलाओं को गिरफ्तार कर सके। अगर कोई महिला उन पर किसी तरीके का कोई हमला या फिर लाठी डंडों से कोई वार कर रही थी तो उसके लिए महिला कांस्टेबल को भी आना जरूरी था। किसी भी जो पुलिस है उसको ये राइट नहीं है कि किसी महिला पर इस तरीके से अत्याचार करे और किसी महिला पर इस तरीके से लाठी डंडे चलाए और उनके साथ मारपीट करे। इन महिलाओं का सीधे तौर पर यह कहना है कि जब हम लोगों ने पुलिस वालों से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने सीधे तौर पर ये कहा, हमारे साथ मारपीट की, लाठी डंडे, तमंचे वगैरह चलाए, तमंचा मतलब इनका रैप्टा वगैरह भी मारे थे इन महिलाओं के, ऐसे इन लोगों ने बताया है। जो एक पुलिस वाला है वो पूरे वीडियो में जो घटनाक्रम हुआ उसमें भी वो कैद है और पूरी और अपने अपने तरीके से अलग अलग एंगल से इशारों से कुछ वो बताता हुआ नज़र आ रहा है। दरअसल जो पुलिस का जो रवैया है इस पूरे मामले में वो पूरे तौर पर उसकी घोर निंदा की जानी चाहिए और जो उच्च अधिकारी हैं उस पूरे मामले को संज्ञान में लें और उस पूरे मामले को संज्ञान में लेकर के उचित कार्रवाई की जाए। जिन लोगों ने असंवैधानिक तौर पर इस पूरे मामले में जो अपना जो रूप दिखाया है, जो अपना उन्होंने जो किरदार निभाया है, उसको संज्ञान में लेते हुए उच्च अधिकारी उस पर कानूनी कार्रवाई करें। क्योंकि अगर इस तरीके का कोई मामला आता है तो जो स्थानीय कोई मजिस्ट्रेट होता है तो उसको इसके बारे में अवगत कराया जाता है। उसके साथ साथ महिला कांस्टेबल साथ में आती थी, लिखित तौर पर सारी चीज़ें दी जाती हैं, उसके बाद गिरफ्तारी की जाती है। तो इसे किसी भी पुलिस वाले को ये अधिकार नहीं है कि इस महिला के साथ इस तरीके से बदतमीजी करे और इस तरीके से उसके साथ मारपीट करे।
तो जो यहाँ के जो उच्चाधिकारी हैं, जो शासन प्रशासन के जो लोग हैं, इस पूरे मामले को गहनता से इसकी जांच करें और पूरे मामले को संज्ञान में लेकर के तुरंत प्रभाव से जो पुलिस के जो लोग हैं, जो महिलाओं पर जिस तरीके से अत्याचार कर रहे हैं, उनको तुरंत प्रभाव से उन पर कार्रवाई की जानी चाहिए। जो मुलजिम है, जो तीन सौ छह का जो केस लगाया गया है, उस मुलजिम को पकड़ा जाना चाहिए और अगर पुलिस पर किसी तरीके का कोई गलत बर्ताव किया गया है तो उस पूरे मामले में उन लोगों पर कार्रवाई भी की जानी चाहिए। लेकिन अगर पुलिस असंवैधानिक तौर पर गांव के लोगों पर या फिर महिलाओं पर इस तरीके का अत्याचार करे, वो कहीं ना कहीं वो कानून से अलग है और लोग इसको गलत मान रहे हैं। सारी सच्चाई हमने दिखाई, सारे पूरे मामले की जो चीज़ें निकल करके सामने आई वो हमने आप, आप लोगों के सामने रखी। आपकी क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया है, आप अपने सुझाव, अपनी राय अपनी रख सकते हैं।